हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। आज हम IMP क्वेश्चन की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए समझेंगे कुछ और क्वेश्चन। देखिए बच्चों, ये क्वेश्चनों को आप क्या करना है, एक एक बार ध्यान से आपको सुनते हुए चलना है, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें से आपको कोई भी क्वेश्चन अगर देखने मिले तो एक बार आप अगर यहाँ से क्वेश्चन सीरीज एमसीक्यू देख करके जाते हैं तो बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं, ठीक है। तो आप ध्यान से एक बार पर डे अगर एमसीक्यू आ रही हैं, IMP क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप पर डे इस वीडियो को, वीडियो को सुना जरूर करो, ठीक है। इससे क्या है, अनुभव हो जाएगा आपको कि किस टाइप से क्वेश्चन आने वाले हैं, और यदि यहाँ से आ गए तो आपके लिए बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी, ठीक है बच्चों। पढ़ाते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। गुलाब हिप्स विटामिन सी का क्या है, ये अच्छा स्रोत है। काय का स्रोत है? विटामिन सी का अच्छा स्रोत है, है ना, ठीक है। उसके बाद में दूसरा देखते हैं, गुलाब के हिप्स, हिप्स में संतरे की तुलना में कितने गुना, तीन गुना अधिक एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है। कितने गुना? तीन गुना अधिक एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखो, बोना पोलियंथा और शुरुआती एच टी गुलाब के बीच क्रॉसिंग, क्रॉसिंग का परिणाम ग्लोरी बंडा है, ठीक है। इसके बाद में देखो चौबीसवां, फ्लोरीबंडा के साथ एच टी की क्रॉसिंग से विकसित परिणाम क्या होगा? इसका परिणाम होगा ग्रेडी फ्लोरा, ठीक है, ग्रेडी फ्लोरा होगा। ये थोड़ा कठिनाई इस तरफ से बनाया गया है, पर थोड़ा IMP भी है, ठीक है। इसके बाद देखो पच्चीसवां क्वेश्चन है, काफ़ी ठंडी में कठोर कम उगने वाला गुलाब बड़े गुच्छों वाला छोटे फूलों वाला क्या होता है? पोलीथा है। क्या है? पोलीथा है। गुलाब की कली के खुलने की पूर्ण और आंशिक विफलता को गुलाब बॉलिंग के रूप में जाना जाता है। काय के रूप में जाना जाता है? गुलाब बॉलिंग के रूप में जाना जाता है। ये जो क्वेश्चन है बच्चों आ सकते हैं, अगर यहाँ से एक दो क्वेश्चन भी आपको देखने में मिलते हैं तो बहुत हेल्पफुल हो जाएंगे आपको। जो IMP है मैं आपको बताते हुए चल रहा हूँ। देखो इसके बाद में ये क्वेश्चन को देख लो, गेलार्डिया के फूलों को क्या किस रूप में जाना जाता है? ब्लैकेट फ्लावर के रूप में जाना जाता है। क्या रूप में जाना जाता है? ब्लैकेट फ्लावर के रूप में जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं अपन उनतीस, व्यावसायिक रूप से गेलार्डिया बीज द्वारा प्रवर्धित किया जाता है। काय के द्वारा प्रवर्धित किया जाता है? बीज के द्वारा प्रवर्धित किया जाता है। गेलार्डिया के बीजों में कोई प्रसुप्तावस्था नहीं होती, इकतीस माह तक जीवन क्षम रहते हैं, ठीक है, इकतीस माह तक। उसके बाद में देखो एक थोड़ा एमपी लग है ये, गेलार्डिया के बीज दस दिन के अंदर अंकुरित होते हैं। कितने दिन में अंकुरित होते हैं? दस दिन में अंकुरित होते हैं गेलार्डिया के, ठीक है। समझते हुए चलना है बस आपको ध्यान से बस। फ्रेंच गेंदा का वानस्पतिक नाम क्या है? फ्रेंच गेंदा, गेंदा का वानस्पतिक नाम है टेगेटस पेटुला, ठीक है, टेगेटस पेटुला। उसके बाद में देखिए तैंतीस नंबर में गेंदा परिवार एस्टेरेसी कुल में आता है। कौन से कुल में आता है? एस्टेरेसी कुल में आता है। उसके बाद फिर और गेंदा का पढ़ते हैं, गेंदा को खेत में लगाने से मिट्टी के में रूट नोट नेमेटोड एक कीट लगता है, ठीक है, रूट नोट नेमेटोड, ठीक है, याद रखना। उसके बाद में व्यावसायिक रूप से गेंदा काय के माध्यम से प्रवर्धित होता है? बीज के माध्यम से प्रवर्धित होता है, ठीक है, याद रखोगे। एक हेक्टेयर क्षेत्र में रोपण के लिए लगभग कितनी किलोग्राम गेंदे के बीज की आवश्यकता होगी? जीरो पॉइंट सेवन से वन, वन के जी तक आपको क्या होगी, बीज की आवश्यकता होगी।
भारत में चमेली की लगभग कितनी प्रजाति हैं भाई? बीस प्रजाति हैं। काय की? चमेली की। अब चमेली के क्वेश्चन चालू हो गए हैं, ध्यान देना। आपके टॉपिक वाइज, जैसे कि चाइना स्टार है, पहले गुलदाउदी है, फिर कार्नेशन है, इस टाइप से टॉपिक वाइज क्वेश्चन में लेके आया हूँ आपके लिए, ठीक है। तो टॉपिक से जो क्वेश्चन बन सकते हैं उनको ध्यान देते हुए चलना। चमेली का किस विधि से प्रवर्धित किया जाता है? तो लेयरिंग से प्रवर्धित किया जाता है, ठीक है। चमेली के फूल की उपज कितनी होती, कितनी टन होती है? आठ से दस टन प्रति हेक्टेयर होती है, ठीक है। मैं आपको अभी तो मैं आपको वन नंबर वाले आपके सही मतलब एक शब्द में उत्तर आपको समझा रहा हूँ, परंतु मैं ऐसे IMP क्वेश्चन लेके आऊँगा इसके बाद में जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण सीरीज होने वाली है ना। तो ये आप प्रतिदिन जो डलती जाती है आपकी एमसीक्यूज, तो आप ज़रूर देखें, ये आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगी, ठीक है। इसके बाद देखते हैं चालीस नंबर कोसेड्रा चालू हो गया। कोसेड्रा का आमतौर पर फूल किस रूप में जाना जाता है? हायर क्रेटर प्लांट, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं कोसेड्रा की एक उच्च उपज देने वाली किस्म कौन सी है? लक्ष्मी है। कौन सी? उपज लक्ष्मी। उसके बाद में बयालीस देखते हैं कोसेड्रा की बीज दर कितनी होती है? दो से ढाई किलो होती है हेक्टेयर, ठीक है। इसके बाद में कोसेड्रा का रोपण कितने दिन बाद फूल आने शुरू होते हैं भाई? रोपण के सत्तर से पचहत्तर दिन बाद फूल आना शुरू हो जाते हैं रोपण के, ठीक है। कोसेड्रा फूल एथिलीन के प्रति संवेदनशील होता है, एथिलीन के प्रति संवेदनशील होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन खालिस्तान में बन के आ सकते हैं या सही विकल्प में बन के आ सकते हैं, आपको ध्यान देते हुए चलना है। एक मौसम या एक वर्ष में अपना जीवन चक्र पूरा करने वाला वाले पौधे वार्षिक पौधे कहलाते हैं, ठीक है, याद रखना, ये भी क्वेश्चन बन के आ सकता है आपको। इसके बाद में देखो शीतकालीन वार्षिक पादप अक्टूबर में बोए जाते हैं। कब बोए जाते हैं? अक्टूबर में बोए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखना एक नर्सरी का गंभीर रोग कौन सा है? डंपिंग ऑफ है। क्या है गंभीर रोग? डंपिंग ऑफ है भाई। इसके बाद में देखो पौधों का समूह जो कई वर्षों तक उत्पादन देता है तो ये बहुवर्षीय पादप कहलाते हैं, जो बहुत वर्षों तक उत्पादन देता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको समझते हुए और ध्यान से सुनते हुए चलना है। निरंतर वृद्धि, निरंतर वृद्धि दिखाई देती है किसकी? सदाबहार पौधों की, ठीक है। इसके बाद मनी प्लांट की बात कर लेते हैं, तो ये मनी प्लांट भाई आंतरिक पौधा कहलाता है, ठीक है। तो मनी प्लांट क्या होता है? ये कौन सा पौधा कहलाता है? आंतरिक पौधा। मनी प्लांट एक पौधा है जो घरों के अंदर, कार्यालयों में जैसे स्थानों में आंतरिक जगहों में उगाया जाता है, ठीक है। एक तने और बड़े सिरों वाले पत्तों वाले पौधों का समूह पॉम कहलाता है, पॉम होता है, ठीक है। जापानी शब्द बान का अर्थ है उथला पान, ठीक है, उथला पान या ट्री और साई का अर्थ होता है रोपण, ठीक है। चीन में बोनसाई को पेन जाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है चीन में बोनसाई को? पेन जाई कहा जाता है भाई, ठीक है, बहुत ही IMP है। फूल प्रकृति में अत्यधिक खराब होने वाले होते हैं, बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। भारत में फूलों की कटाई के बाद नुकसान तीस से चालीस प्रतिशत नुकसान हो जाता है, ठीक है, तीस से चालीस प्रतिशत हो जाता है। फूलों की कटाई कब करना चाहिए हमको? सुबह और शाम करना चाहिए, सुबह और शाम के समय में करना चाहिए, ठीक है। प्री कूलिंग, प्री कूलिंग वाष्पोत्सर्जन दर को धीमी कर देता है। प्री कूलिंग क्या करता है? वाष्पोत्सर्जन दर को धीमी कर देता है। स्पंदन, ठीक है, स्पंदन विलयन का मुख्य घटक क्या है? चीनी, ठीक है।
तो मुख्य रूप से देखिए आपने एक क्वेश्चन और है, अच्छी तरह से परिभाषित अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता मानक के अनुसार फूलों का वर्गीकरण जिसका निर्धारण मूल्य ग्रेडिंग कह, कह, ग्रेडिंग कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? ग्रेडिंग कहलाता है। गुलाब की पंखुड़ियाँ से तैयार उत्पाद गुलकंद, ठीक है, ये ऑप्शन में पूछ सकता है आपको, बहुत सारे चार ऑप्शन दे देगा और बीच में एक में गुलकंद कर देगा, ठीक है, तो आपको गुलकंद को सही देना है, ठीक। इसके बाद में देखते हो उल्टी को प्रेरित करने के लिए गर्म पानी में सरसों का तेल का उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसके बाद में दूषित त्वचा को साबुन और पानी से धोना चाहिए। ऐसे ऐसे कुछ बेसिक क्वेश्चन भी आ जाते हैं आपको देखने वार्षिक परीक्षा में, इसलिए सारे क्वेश्चनों को आपको देख के जाना है, ठीक है। आँखों और श्वसन तंत्र को जहरीली गैसों से बचाने के लिए गैस मास्क का उपयोग करना चाहिए। क्या करना चाहिए? गैस मास्क का उपयोग किया जाता है, ठीक है। रसायनों को संभालने के लिए रबर से बने हाथ के दस्ताने का उपयोग किया जाता है, ठीक है। रसायनों का उपयोग करते समय क्या करते हैं हम? रबर के बने दस्तानों का उपयोग करते हैं, ठीक है। सांस के जहर के लिए प्राथमिक उपचार कृत्रिम सांस, क्या है? कृत्रिम सांस है भाई, ठीक है। उसके बाद में और मैं आपको बता रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, ऑपरेटर, ऑपरेटर को सुरक्षात्मक कपड़े पहनना चाहिए। कौन से कपड़े पहनना चाहिए? सुरक्षात्मक कपड़े पहनना चाहिए। सदाबहार आंतरिक पौधों का रोपण जुलाई में किया जाता है। कब किया जाता है? जुलाई में। तो आज की श्रृंखला यहीं ख़त्म होती है। इसके बाद और भी IMP क्वेश्चन लेके उपस्थित होंगे, ठीक है। आप देखते रहना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ठीक है। ओके बच्चों, अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।